हाय गाइस, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको लेके आए हैं AppliedChemistry के मॉडल paper को। तो ये जो मॉडल paper है वो आपके यूपी polytechnic के सिलेबस पे आधारित है। ये ऐसा मॉडल paper, अगर आप इस मॉडल paper को भी अगर अच्छे से करके जाते हो तो आप पासिंग मार्क्स जो होता है सत्रह नंबर, उसको आसानी से प्राप्त कर सकते हो। और इसी तरीके का आपका प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है और इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरी सभी यूपीवीडी के जितने भी स्टूडेंट जो हमारे चैनल पर पहले विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। तो सब्जेक्ट का नाम है अनुपयुक्त रसायन, जिसको हम बोलते हैं AppliedChemistry। ये हमारे फ़र्स्ट सेमेस्टर के फर्स्ट, फ़र्स्ट सेमेस्टर के जितने भी छात्र छात्राएं हैं, कॉमन ब्रांच, ये सारे सब्जेक्ट्स, ये सारी ब्रांचेस के पास ये सब्जेक्ट रहता है। पचास नंबर का paper आता है, ढाई घंटे का क्वेश्चन रहता है। तो जो पहला, ये कुल मिला के इसमें दो तीन चार पाँच प्रश्न रहते हैं। इसमें से जो पहला प्रश्न होता है तो इसमें से दस भागों के उत्तर आपको करने होते हैं, मतलब बारह इसमें से दिए होते हैं, बारह में से आपको दस करने होते हैं। ये सारे क्वेश्चंस एक एक नंबर के होते हैं। तो दस नंबर के क्वेश्चंस, पहला वाला जो क्वेश्चन होता है वो दस नंबर का बनता है। दूसरा जो क्वेश्चन होता है उसमें से आपको आ, कुल मिला के आपके सात क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए होते हैं दूसरे में से, जिसमें से आपको पांच करने हैं। ये भी आपको जो क्वेश्चन होता है वो दस नंबर का क्वेश्चन रहता है, मतलब पांच क्वेश्चन पांच नंबर के रहते हैं। पहला जो क्वेश्चन होता है वो दो एक एक नंबर का रहता है, दूसरा क्वेश्चन आपके दो दो नंबर के रहते हैं, और जो तीसरा क्वेश्चन होता है वो जिसमें से आपको तीन दे तीन दिए गए होते हैं, तीन में से आपको दो करने होते हैं। ये भी एक क्वेश्चन पांच नंबर का होता है, यही नहीं यानी कि ये भी दस नंबर का होता है। ऐसे ही चौथा क्वेश्चन जिसमें तीन क्वेश्चन दिए होते हैं, जिसमें से आपको पांच, तीन में से दो करने होते हैं, ये भी पांच पांच के होते हैं। ठीक है, तो चलिए आप क्वेश्चंस को देखते हैं। एक नंबर का जो पहला क्वेश्चन है वो है हुंड की अधिकतम बहुलता के नियम को समझाइए। जो हुंड का नियम है ये ज्यादातर आपके एग्जाम में पूछा जाता है। आ, हमने देखा बार बार ये एग्जाम में ज्यादातर पूछा ही जाता है, तो इसको आप हुंड के नियम को तो आप अच्छे से तैयार भी कीजिए। ये एक नंबर में भी पूछा जाता है, दो में भी, पांच में भी। सेकंड क्वेश्चन है, स्पष्ट कीजिए कि क्यों एच टू ओ द्रव है किंतु H two O S two S gas है। थर्ड क्वेश्चन है, एच सी एल एक सहसंयोजी यौगिक है किंतु यह विद्युत का सुचालक है, क्यों? नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका आकार सबसे बड़ा है? मतलब एक एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन भी है, चार ऑप्शन दिए हैं, आपको एक किसी एक ऑप्शन का इसमें आंसर भरना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक धातु का नाम लिखिए जो वायु में संचारित नहीं होती है। आपको एक धातु बतानी है जो वायु, वायु मतलब हवा में संचारित नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस इलेक्ट्रोड के और ईआरपी से क्या संबंध है? ईटीडीए का पूरा नाम व रासायनिक सूत्र लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंग में लोहा उपस्थित होता है डैश के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्सी परसेंट आइसो ऑक्टेन तथा बीस परसेंट एन हेप्टेन के मिश्रण वाले ईंधन को ऑक्टेन संख्या क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश एक ठोस स्नेहक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परम्यूटेट का रासायनिक सूत्र लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला का उपयोग डैश में होता है। तो ये जो पहला क्वेश्चन है जिसमें जो दस क्वेश्चन दिए गए हैं, जो एक एक नंबर के क्वेश्चन है, ये ज़्यादातर इन्हीं पे बेसिस होता है। इसमें आपके फिल इन द ब्लैंक्स भी होते हैं, वन वर्ड आंसर भी होते हैं, आपके इसमें एमसीक्यू भी, सारे मिक्सअप होता है जो पहला क्वेश्चन होता है। ठीक है, तो छोटे-छोटे जो भी चीज़ें होती हैं आप उनको बिल्कुल भी ना छोड़ें, आप आसानी से एक नंबर का जो क्वेश्चन है आसानी से कर सकते हो। ठीक है, और अगर आपने आसानी से एक नंबर वाले क्वेश्चन में दस में से किन्हीं छह को भी कर लिया तो छह नंबर आपके यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पक्के। आप आराम से अब आगे ग्यारह नंबर आराम से आप ला सकते हो। एक पासिंग मार्क्स उन बच्चों के लिए बता रहा हूँ मैं, एक नॉर्मल वे में पासिंग मार्क्स बता रहा हूँ। आप ज़रूरी नहीं है आप सत्रह नंबर ही लाओ, आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर भी ला सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन्हीं निम्न में से किसी पांचों के उत्तर दीजिए। तो पहला है क्वांटम संख्या को परिभाषित कीजिए। Two eight twenty eight N I के डी उपकोष में उपस्थित अंतिम इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्याओं के मान लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्फा तथा गामा पाई सॉरी सिग्मा तथा पाई बंधों में अंतर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक तत्व एक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P six, three S two, three P S, three P six, three D six comma four S two है। तत्व के निम्नलिखित का निर्धारण कीजिए, ब्लॉक, बग संख्या, आवर्त संख्या, कुल इलेक्ट्रॉन की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक जल के नमूनों में 11.1 ग्राम पर लीटर CaCl2 उपस्थित है, इसकी कठोरता की गणना ppm में कीजिए। CaCl2 का आवणिक द्रव्यमान ग्राम में 111 ग्राम, ग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक परिवार 25 दिन में 50 किलोग्राम ईंधन की खपत करता है, परिवार द्वारा एक दिन में प्रयुक्त होने वाली औसत ऊर्जा की गणना कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेयरिंग में स्नेहकों के कार्य लिखिए, ठीक है। एक आपका आईयूपीएसी का आई कम से कम देखो आईयूपीएसी जो होती है वो आपकी कम से कम पाँच छः से सात नंबर तक, पाँच से मतलब पाँच से सात नंबर तक आपकी आईयूपीएसी आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगी। अगर आपको आईयूपैक अच्छे से आते हैं, मतलब आपको आईयूपीएसी अगर आपको अच्छे से आती है तो पाँच नंबर आपके आईयूपीएसी के हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, ठीक है। आपको आईयूपीएसी हर बार आपके एग्जाम में मिलती है। बाई चांस कभी कभी ऐसा हो जाता है कि आईयूपीएसी नहीं पूछी है, वरना आईयूपीएसी तो पूछी ही जाती है। थर्ड क्वेश्चन, इसमें भी आपको देखो तीन क्वेश्चन है, तीन में से आपको दो यहाँ पे भी करने हैं, ठीक है। चॉइस है यहाँ पे, पहला संकरण क्या है, एस पी थ्री संकरण को एक उदाहरण सहित समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक मिलीलीटर टेन की power minus six N S C L को नाइन्टी नाइन मिली जल में मिलाया गया है, पर्याप्त विलयन के पीएच मान की गणना कीजिए। Log ten eleven is equal to one point zero four one four, ठीक है, लॉग की वैल्यू यहाँ पे दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल के मृद बन-, बनाने की परम्यूटेड विधि का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित अभिक्रियाओं के बहुलक की पहचान कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्मोप्लास्टिक तथा थर्मोसेटिंग बहुलक क्या है। देखो थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग जो आपकी थर्मोसेटिंग प्लास्टिक और थर्मो, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग जो प्लास्टिक है ना आपकी, वो आप बिल्कुल छोड़ के ना जाइए, इनमें से आपको डिफरेंस भी पूछा जाता है और ये पूछा भी जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, धात्विक संचालन के कार्य कारण व रोकथाम पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बार्निश कितने प्रकार के होते हैं, एक अच्छे बार्निश की विशेषताएं लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेंट के निर्माण में प्लास्टिसाइज का उपयोग लिखिए, एक अच्छे पेंट में क्या विशेषताएं होती हैं। देखो आईयूपीएसी जैसे मैंने आपको बोला था एक नंबर दो नंबर के ऊपर मिल गई और यहाँ पे पांच नंबर की ये आईयूपीएसी मिल गई। अगर आपको ये पूरा क्वेश्चन आता तो आप यहाँ पे भी पांच नंबर आप आराम से आप ले सकते हो। तो सात नंबर की तो इसी मॉडल पेपर में आपको आईयूपीएसी दिए गए हैं। तो आईयूपीएसी मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो प्लीज आईयूपीएसी को तो छोड़ के बिल्कुल नहीं जाइएगा, ठीक है। बाकी इस तरीके का मॉडल पेपर है, अगर आप ये मॉडल पेपर मतलब इस तरीके की अगर आप ये पूरा मॉडल पेपर अगर आपको सॉल्व करना आता है तो आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सकते हो, फेल तो आप नहीं हो सकते। फिर आप कोशिश करिए कि इस और मतलब केमिस्ट्री को और अच्छे से पढ़ो।
बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपकी जल्दी ये जल्दी लेके आऊँगा, जो ज़्यादातर पिछले फाइव ईयर से ज़्यादातर एग्जाम में रिपीटेड हो रहे हैं और इस बार भी एग्जाम में रिपीट होने की संभावना है। तो वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नीचे मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक डाल दूंगा, वहां से आगे आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, वरना आप नीचे मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, आपको मैं ये मॉडल पेपर भी प्रोवाइड करा दूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।